आप सबको जय मसीह की। प्रभु का धन्यवाद करते हैं इस सुंदर शाम के लिए कि प्रभु ने ये सुंदर शाम हमें दिखाई और जीवितों की पृथ्वी पर परमेश्वर ने हमें जीवित रखा। इस बात के लिए हम उस खुदावंद यीशु का धन्यवाद करें। तो आइए हम सब धन्यवाद के साथ परमेश्वर की उपस्थिति में जाएंगे। याकूब 5:13 में परमेश्वर का वचन कुछ इस प्रकार से कहता है, यदि तुम में से कोई दुखी है तो वह प्रार्थना करे, यदि आनंदित है तो वह स्तुति के भजन गाए। आमेन। परमेश्वर अपने वचन में हमसे कह रहा है कि यदि कोई दुखी है तो वह अपने लिए प्रार्थना करे, और यदि कोई आनंदित है तो वो परमेश्वर की स्तुति गाए, वो परमेश्वर की तारीफ करे और परमेश्वर की बड़ाई करे। तो इस वचन के अनुसार हम हर एक के लिए परमेश्वर से प्रार्थना करें और जितने भी लोग इस प्रार्थना को सुन रहे हैं उन सब के लिए हम प्रार्थना करेंगे, और जितने भी लोग हमें फ़ोन कॉल्स मैसेजेस करते हैं उन सब के लिए भी हम निरंतर प्रार्थना करते हैं। तो आइए हम सब मिलकर प्रार्थना में जाएंगे। धन्यवाद करते हैं जीवित अनुग्रहकारी पिता परमेश्वर प्रभु इस सुंदर समय के लिए मेरे यीशु हम आपका धन्यवाद करते हैं परमेश्वर कि आप दयालु अनुग्रहकारी विलंब से कोप करने वाले अति करुणामय परमेश्वर हैं प्रभु। आपकी तारीफ, आपकी बड़ाई, आपकी महिमा हमारे जीवनों से होने पाए प्रभु जी। पिता सच में आप अच्छे हैं, आप भले हैं प्रभु, आप राजाओं के राजा प्रभुओं के प्रभु हैं पिता, आप अल्फा और ओमेगा हैं प्रभु जी, आप आदि और अंत है परमेश्वर पिता। प्रभु जी आपका प्रेम अगापे है। धन्यवाद आपके अगापे प्रेम के लिए जो आप हमसे करते हैं परमेश्वर। धन्यवाद आप मार्ग सत्य और जीवन है परमेश्वर पिता। धन्यवाद करते हैं परमेश्वर कि जितने भी लोग प्रभु इस प्रार्थना को सुन रहे हैं हर एक जन को आपकी उपस्थिति में लेकर आते हैं परमेश्वर प्रभु। हर एक को तेरे नाम से ब्लेस करते हैं परमेश्वर पिता। प्रभु यदि आज के दिन में कोई भी प्रभु आज दिन भर में थका हुआ हो प्रभु और दुखी रहा हो परमेश्वर पिता, आपसे प्रार्थना करते हैं प्रभु जी, आप उनके दुखों को प्रभु, उनके दुखों में उनकी सुधि लें परमेश्वर पिता। आप उनके दुखों को आनंद में बदल दीजिए प्रभु। मैं उनके लिए प्रभु तुझसे प्रार्थना करती हूँ कि आप इस दुख की परिस्थितियों से उन्हें बाहर निकाले परमेश्वर पिता। प्रभु उनके दुखों में परमेश्वर आप उन्हें सहारा दे प्रभु, आप उन्हें मजबूत करें, आप उनके सहायक हो जाइए परमेश्वर पिता। प्रभु वो हर एक प्रकार का दुख उनके जीवन से हम दूर करते हैं परमेश्वर पिता। प्यारे प्रभु जी हर एक जन के लिए प्रभु हम प्रार्थना करते हैं कि आप अपनी सुख समृद्धि, अपनी आशीषों को, अपनी दया करुणा को हर एक पर रखें परमेश्वर पिता। हर एक को प्रभु आप गलत संगति से, गलत लतों से और प्रभु जी ना जाने कितने प्रकार के प्रभु इस संसार में प्रभु दुष्ट के काम हैं प्रभु, जो लोगों को प्रभु भरमाते हैं प्रभु, उन सारे दुष्ट के कामों को हम यीशु मसीह नासरी के नाम से उनके जीवनों से दूर करते हैं पिता परमेश्वर। प्यारे प्रभु जी आज की रात में आप हर एक पर अपना अनुग्रह करें पिता परमेश्वर। आज पर आज के दिन में प्रभु, यदि प्रभु किसी का भी दिन परमेश्वर बहुत चिंता भरा रहा हो, बहुत टेंशनों में रहा हो, या फिर बहुत ही ज़्यादा तकलीफ भरा रहा हो परमेश्वर, या फिर आज का दिन उनके लिए बहुत भारी रहा हो, परमेश्वर पिता मैं तुझसे प्रार्थना करती हूँ कि इस समय पे परमेश्वर आप उनके हृदय के नज़दीक हो जाइए, आप उनके दुखों को ले लीजिए, आप उनकी इस परिस्थिति को बदल दीजिए, आप उनके संग में हो जाइए, इस कठिन परिस्थिति को बदल के उनके लिए हर एक बात में भलाई को उत्पन्न कीजिए, क्योंकि आपके पास हर एक के लिए उत्तम योजनाएं होती हैं परमेश्वर। प्रभु आज के दिन में जो भी बीमार रहे हैं यीशु मसीह किसी दर्द में, परेशानी में, तकलीफ में रहे हैं, यीशु मसीह हर एक बीमारी, दुख, तकलीफ, दर्द यीशु के नाम से अब भी और इसी वक्त उनके शरीर को छोड़कर चला जाए यीशु के नाम से। प्रभु जी पूर्ण चंगाई दीजिए। परमेश्वर पिता जो बच्चे पढ़ाई में कमज़ोर हैं यीशु मसीह हम उनके लिए दुआ करते हैं कि आप उन बच्चों को ज्ञान बुद्धि समझ से भरें। जो अपने एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं या फिर कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम की, जॉब की एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, यीशु मसीह आप उन्हें भी अपनी ज्ञान बुद्धि समझ से प्रदान करें। धन्यवाद करते हैं जिनके कारोबार में उन्नति नहीं हो रही है प्रभु यीशु आप उनके कारोबार पर उन्नति दें। प्रभु जो संतान की आशीषों को चाहते हैं प्रभु आप उन्हें संतान की आशीषें दें। प्रभु यीशु जिनके कंटिन्यूसली मिसकैरेजेस हो रहे हैं परमेश्वर पिता हम तुझसे प्रार्थना करते हैं कि आप उनके गर्भ पर प्रभु अनुग्रह करें, प्रभु हील करें प्रभु उनके गर्भ को पिता परमेश्वर, और प्रभु जल्दी से प्रभु कंसीव होने में आप उनकी मदद करें पिता परमेश्वर। प्रभु हर एक कर्जा यीशु के नाम से हर एक के जीवन से चला जाए। प्रभु जी आपके आनंद को, आपकी, आपकी शांति को प्रभु हर एक के जीवन के लिए मांगते हैं। प्रभु हर एक परिवार पर आपका आश, आपका आशीष हो, आपका आनंद हो। प्रभु आपका वचन ये भी कहता है कि जो कोई आनंदित है प्रभु, यदि आज के दिन में प्रभु बहुत बड़े बड़े काम लोगों के जीवन में हुए हों तो पिता उस खुशी के लिए, उस आनंद के लिए आपका धन्यवाद करते हैं। हर एक के जीवन में आप अपना आनंद बनाए रखें प्रभु। धन्यवाद करते हैं कि आपने हमारी प्रार्थना का उत्तर हाँ और आमीन में दे दिया। यीशु मसीह के सामर्थी नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन और आमीन।